नमस्ते ठड़ आई में आपका स्वागत है आज नितीश जी की बात कर लिए जैंआ और नितीश जी से जादा जनता दल यूँ इन सबकी बात इसलिए कर लिया जैंआ कि सुबह एक निवस आई कि मनीश वर्मा साहब कुई एक है कुई एक है मैं इसलिए बोलू मैं नहीं जान इनको इनोंने जनतादल यू जोईन की और ये भी ख़बर आए कि इनको नितिश कुमार जी ने अपने उत्रा अधिकारी के रूप में तैय किया है और इनी को अब वो अध्याश बनानी जा रहा है ये बात मैं आपके साथ इसले शेयर कर रहा हूँ कि ये जनतादल यू का मेर इसले बोल रहा हूँ कि मैं शायद मालूने इससे पहले मैंने कभी कहा कि नहीं कहा आप लोगों को कितने को पता है कितनों को नहीं पता है जब आज मैंने एक ख़बर पढ़ी तो मुझे जनतादल यू का अंत नितीश कुमार जी के पुलिटकल करियर का अंत और भाजपा क साथ रहते हुए भी अंडिय के साथ रहते हुए भी देश के तवाम समाजवादियों का ऐसा लगता था और ऐसी गलत फहमी थी कि जनतादल यू के रूप में नितीश कुमार के रूप में एक समाजवादी विचारधारा या जैप्रकाश के विचारधारा कहीं न कहीं धीर दिरे उसके नीचे चल रही है तैर रही है लेकिन इस पश्ठ हो गया है कि ये सब लोग गलत थे मैं भी गलत था और नितीज ये शुद्ध एक जातिवाद एक जिनको अपनी जात के लावा और कोई जात दिखती नहीं है उस तरह की बहुत से हैं वो कोई खराब बात नहीं है लेकिन फिर वो अपने को मैं उनको रोंपकाश, राजभर, संजे निशाद, सुने लाल पटेल इन लोगों की केटेगरी में खड़ा हुआ देखता हूँ मैं थोड़ा अविस्तार से आपको इसलिए बताना चारा हूँ कि अगर आप बिहार की राजनी समझें और समता पार्टी की राजनी और फे जनतादल यू की राजनी तो उससे क्या-क्या प्रभावित हो रहा है लालू यादव का वर्जस हो था लालू यादव जिसको जाते थे उसको जिताते थे जिसको जाते थे उसको हराते थे और लालू यादव यह मानते थे कि बिहार में वो जिसको जाके उसको जिताके भेज़ दे रहा है और यह एट्चूड में विक्टिकत उन उसके पतर मैं MP बनते हैं, ये कश्मो कश्च चलती रहती थी, लालु यादव का एक अपनी स्टाइल थी, 89 का एलेक्शन हो गया, मैं पुरानी, मैं 89 से अब इस बात को कर रहा हूँ, फिर लालु यादव चीफिनिस्टर हो जाते हैं, 91 में फिर एलेक्शन होता है, और फिर उनका ये बिल्कुल भूत अब चाहसिर पर चड़ जाता है, लालु यादव जी के, कि वही इन सब लोगों के करता धर्पा है, ठीक है, जौर साहब इस गौपो से हरदम उनका समस्या चलती रहती थी, जौर साहब की सबसे बड़ी खुबी ये थी, कि वो कैसे सस्टेन करना है, कैसे सर्वाइव करना है, ये उनको बखुबी आता था, मतलब क्रिश्चन होने के बाद भी मूल रूप से कन्ड़ कनाटक के रहने के वाले व्यक्ति, महराश में जिसने अपनी सारी उम्र गुजारी, सारी पॉलिटिक्स महराश चेकी, वो आके किस तरह से बिहार के सुदूर शेतर में एक एकसेप्टिबल लीडर की हुआ था, ये जौर साहब की अधुती यह उता है, और जितनी महनत जौर साहब करते थे, जितना पढ़ते लिखते थे, लेकर, मैं उस पर किसी और दिन उस विशे पर बात करेंगे, जब कैसे वो बीजेपी के साथ आके, उन्होंने अपने जीवन भर की कमाई, बीजेपी के साथ आके और बीजेपी को, को ये बता के कि बीजेपी कितनी सेकलर है या कितनी अच्छी है, उस सब उन्होंने नश्ट कर दी, अपने जीते जीत, उसको स्वाहा किया, जब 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 में पूरे देश में उनके लिए एक केवल धका ही नहीं था एक बहुत कश्ट की बात थी एक व्यक्तिकत दुख की बात थी 93 से में यह सब और शुरू हो जाता है 94 आते आते हैं जो और सभी डिसाइड करते हैं कि हम लोग लालू यादों के साथ नहीं चल पाएंगे और वो जनता दल से बाहर निकलते हैं जुलाई 1994 में और वो एक पार्टी बनाते हैं समता पार्टी उस समता का बहुत कुछ लुईया से उस inspired वाली बात थी पार्टी बनती है पार्टी में विहार से ज्यादा MP लेकिन उत्तर प्रदेश के कुछ सिटिंग MP उडिसा के लक्षुदीब के मणीपूर के देश भर के लोग उसमें आते हैं गुजरात के बहुत से देश के लोग उसमें पार्श्मेट करते हैं करना सिंग्, हर केवल, मेरे भाई, फिर उडिसा चले जाए रवीरे, बड़े हस्ताक्षर समाजादी आंदोगर, महमत कोया, यह एक लंबी चर्चा होगी, लेकिन यह सब करते कराते हैं, जोर सहाब समता पार्टी बनाते हैं, समता पार्टी 1994 में लाँच होती हैं, फिर जोर सहा कि उस विचार से प्रभावित होके, लालू यादोग के, मतलब मंत्री परशद के दो मंत्री, वशिश नराइन सिंग्, और सुधा शिरास्तर जी, यह मंत्री मंडल छोड़के, जोईन करते हैं, समता पार्टी, अक्टूबर 1994 की गान्धी मैदान में रैली होती हैं, उस रै उन थे, बिना मुझे से पूचे, मुझे भी उस का कही न कहीं आफिस बेर बनता हूँ मैं, और मुझे दूसरे दिन अपनी नौकरी से इस्तीफा देना पड़ता है, क्योंकि मैं नौकरी में रहते हुई एकाम नहीं कर सकता है, इस्तीफा देता हूँ, मैं बहुत insist करता हू कि शायद मैंने पहले नहीं कहा है, insist करता हूँ कि मुझे मद बनाईये, मैं बाहर से रहके ही आके मदद करता हूँ, लेकिन वो नहीं मानते हैं, और फिर वो मुझे भी हिस्सा बनना पड़ता है, और गानी मैदान के एक बड़ी रैली होती है, मेरा नितीज जी से विक्तिक किया, एक डिड़ होई ना, रैली के तैयारी की, 1994, अक्टूबर 94 में वो रैली होई गानी मैदान में, इन सब के बीच मुझे एक नितीश में हर्दों लगता था, एक पढ़ा लिक्ति, एक एंजीनिर आदमी, ये सारी चीज़ें उनकी मुझे अच्छी चीज़ें अब इस समय चुकी हो चीफ मिनस्तर हैं तो दोस्त क्या कहना, बहुत ज़्यादा गहरे रिष्टे हो गए थे, उसके बाद, मतलब 94 से लेके 95 बिहार एक समय ऐसा था कि हफते के 4-5 दिन, साथी गुजरते थे, खाना दिन का साथ होता था, एक बहुत क्लोज दर्स थी, उसक अब इस समय चीफ एलक्षन कमिशनर थे, कुछ बिवानिया होई थे, तो जो एलक्षन एक महीन हो रहा था, वो करीब ठाई-3 मेना कीज़ गया, मैं उस एलक्षन को कोडिनेट कर रहा था, पहली बार ऐसा हो रहा था कि हम लोग एलक्षन लड़ा हैं और हम लोग हेलिकॉप फिर जौर साथ में एक एक दिन में 20-20, 20-20 मीटिंग करने लगा, फिर हम लोग 18-20 मीटिंग एक दिन में करते थे, वो एक लंबा सफर है, वो किसी और दिन में बताएंगे, लेकिन उस एलक्षन के दोरान, चुकि मैं बहुत सी चीज़ों में इल्वाल था विहार की, होली आई बीच में, होली आई तो मैं दिल्ली रहता था, मैं वापस बांग दिया वही, बच्चे चे सब लोग आँ थे, अम्मा, अम्मा, दिल्ली में थी, लेकिन जौर साथ को फोन किया नितीज जी ने कि इनको किसी तरह से रोग दिया, मेरे कहने से तो मानेंगे, जौर साथ क मैंने इसको सारे ने कास्ट तक नहीं किया था, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अब समय है, कि ये पक्ष भी पता हो रहा थी है, नितीज जी अंदर से बहुत ही ज़्यादा जाती बात है, और बहुत ही एंटी अपर कास्ट है, ये भी मैं बता रहा है, एक उधारन ये होता था, कि कई जगा आते थे लोग की वहाँ एलेक्षन करना है, कैंपेन करना है, समय दे दी, हाँ, क्या हाँ, दे दी, अरे अरे अरन जी, इनका परसों इनका लगाई ना, जब वो चले जाते थे और अगर वो अपर कास्ट के हैं, तो दी जी है, मैं इस गया नहीं जाँगा, तो हमने का था, आप कहती क्यों है फिर, और मेरे इनके काफी जगड़े होते थे वहाँ, एलेक्षन के दौरान, कुछ लोग विटनेस भी है, उसमें कुछ लोग जिंदा है, कुछ लोग मंतरी है, कुछ लोग मंतरी नहीं है, शिवकुमार सिंग उसमें एक है, ललन उसमें एक है, नीना सिंग उसमें एक है, बहुत से लोग हैं जिद को जगड़े, कि जो गवाँ हैं और अभी जीवित है, ये सलसला चलता रहा, फिर कैसे बीजेपी के साथ आये, क्या हुई समता पार्टी, समता पार्टी फिर, मतलब मैं इसलिए कि 98 का एलेक्षन हुआ, जीते हैं, जीते हैं, छे सीट बिहार में एक उरिसा, एक उतरप्रदेश, फिर 96 का एलेक्षन होता है, 12 सीट जीते हैं, 10 बिहार, दो ये उतरप्रदेश, और फिर 2000 आता है, 2000 में नितीश जी को, और मेरा फिर मैं अपना सफर कहीं कहुआ हूँ, फिर एक समय ऐसा आता है कि म आके अपने पड़ाय लिखाई और दूसरे कामबं में वेस्त हो जाता है, 2000 में नितीश जी एंडिये के चेहरा होके चीफ मिंस्टर बनाती है, मतलब चीफ मिंस्टर ये बनते हैं, 324 का हाउस से 151 सीट हैं, एंडिये की और 169 सीट लालु जी की पार्टी की थी, नितीश ज अपनी चल रही थी, 1999 में जंता दल में स्प्लिट होती है, जंता दल S अलग हो जाता है, और S के देवेगोडा साहब अपना लेके अलग बना लेते हैं, और उनके खिलाफ करनाट का बेसिक लोगशक्ती पार्टी आ जाती है, और 2003 में आते आते ये तैह होता है कि ये समता प तीर कमाल निशान जो जंता दल का तीर था, वो इसका चलाओ निशान होता है, जंडा लेकिन सब्धा पार्टी का कैरी किया जाता है, सफेध हरेवाग, अब मैं इसलिए इस हिस्पि को बता रहा हूं कि कैसे कैसे जंता दल, वो जंता दल चलता है, फिर निटीज जी के पैसे तो बहुत से लोग है लेकिन जो लोहिया की आइडियोलोजी या गांधी की आडियोलोजी लेकिन जो जीवित उसमें जिसको एक हाड मास के आदमी को आप लीड़ा मानते हैं वो जो और साथ थे लेकिन जो जो और साथ आपका बीजेपी वाला रूप और जिस तरह से वो बीजेपी सब चीजों को सैंक्सिम करते थे, मैं भी अलग हुआ और तहलका में जिस तरह से डिफेंस डील होने लगी थी, उसका मैं मेरे पास बहुत से चीजय हैं जब कभी इसको भी साजह करेंगे, तो मैं अलग हुआ, लेकिन नितीज जी एक समय पूरी तरह से डिपेंडेंट थे जाओ साब के उपर, नितीज जी को एक चीज और याद रखिएगा, नितीज जी 77 में MLA MP नहीं बने, 80 में MLA MP नहीं बने, नितीज जी 84 का MP का एलेक्शन हार गये, नितीज जी 85 में पहली बार MLA बने थे, ब्यार हो, और 89 में पहली बार वो MP बनते हैं, दिल्ली पहुंचते हैं, और देविलाल के साथ, जब पहले एक्रिकल्टर मंत्री होते हैं, बाद में जब एक्स्पेंशन होता है, तो देविलाल के साथ छोटे मंत्री, डिप्टी मिनस्टरों समय हुआ करता है, सफर यहां से शुरुआ है, कोई इनका 77 का सफर नहीं है, उस मामले में लालू लालू जी इनसे बहुत सीनियर है, पुलिटिकल अगर इसको देखा जाए, कौन जीता था, नितीश जी उस जोर सहाब को जो एक तरह से मेंटॉर्स, गुरू सब उस थे, उनका 2009 में टिकेट का जाता है, जोर सहाब फिर भी जाके मुझफर नगर से लड़ते हैं, मुझफर पर से माफ की जाए, मुझफर पर से लड़ते हैं, बुरी तरह से हारते हैं, वापस आ जाते हैं, नितीश जी का शरद यादव जी आ जाते हैं, शरद यादव जी के साथ पहले वो अच्छा सम मन जाता है यह मैं चीज़ें को जल्दी फास्वाइड इसले कर रहा हूं कि से, म Mullफ सवाइड हैं थी हमें, हली कॉप्ट था जास ता, कहीं कोई, यह नहीं देखना है, पहले समाजवादियों को उता था, जाएं कैसे, पैसा पाह हैं, टिकेट कैसे कौन कुгор कर घायका, कुई से तरह की दिक्कत नहीं थी, लेकिन नो उनकी अंतिम संस्कार में ना उनकी तिरही में ना किसी में शर्द यादव जी के साथ के उसमें ये शामिल नहीं हुए थे मैं सिर्फ ये बात इसलिए बता रहा हूं कि ये पैटिनस किसी वेक्टिकी शोगता है नितिश जी को सारी party में अब वो कहें कुछ भी नितिश जी अण record है कहते हुए कि प्रशांद किशोर को उन्होंने कहने पर अपने shawn लाए थे प्रशांद किशोर से बड़े impressed थे फिर नितीज जी देरे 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 नितीज जी R.C.P. सिंग नाम का एक्विक्तिտ मत ता R.C.P. सिंग उत्तर प्रदेश में किरे अध़कारी रहे हैं I.S. रहे हैं बेनी वर्मा जी मतब बारबंकी के DM रहे हैं तो बेनी वर्मा इस सब कुरमी नेट है बेनी वर्मा कुरमी आर्सीपी सिंग गुर्मी ये सब लोग कुर्मी नेट से एक दूसरे बाद घनिष्ट होते हैं बेनी वर्मा दूसरी पार्टी के होते हैं लेकिन अंडर करण जो एक बुनियाधी हो रहता है उससे नितीज जी से जोड़ते हैं नितीज जी को ये जब ये रेल मंत्री बनते है तो RCP सिंग पहुंचते हैं फिर RCP सिंग इनके साथ साथ बहार भी पहुंच जाते हैं इनके private security होके और फिर RCP सिंग में इनको ऐसा दिखाई देता है कि सारा दुनिया इनको दिखाई देने लगती है क्योंकि वो कुर्मी चाह रहा है RCP सिंग फिर पार्टी की कमान समालते हैं MP होते हैं फिर बाद में अकेले स्वावों होके मंत्री भी होने को जाते हैं यह सारा कुछ RCP के सिंग करते हैं और नितीश एक नौकर शाह के हाथ में छोड़ देते हैं पूरी पार्टी को RCP सिंग इनको जो धता बताते हैं जिस तरह से BJP के साथ जाने की बात करते हैं नितीश जी को वो होता है फिर पार्टी में यह ललन सिंग को अध्यक्ष बराये जाता है इत्यादीत देते हैं जब इंडिया गड़ बंदन बनता है उसको बनाने में नितीश का बहुत बढ़ हाथ था इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन उनका बहुत लंबे साथ ही ललन सिंग पहले दिन से उनके साथ है गंदे से गंदा मिला कि उनकी गलस सही सारी बातों में साथ देते हैं लेकिन नितीश जी को उनकी ऊपर विश्वास नहीं है और इसलिए उनको अध्यक्ष की ज वो बिलकुल नवीन पतनाय की तरस पे वो अब एक नया खेल खेल रहे थे उनको एक फिर अपना सोजाती मनीश वर्मा नाम है मनीश वर्मां आईए सदकारी रहे है उरिशा काडर के उरिशा काडर से उनको अपचुकी उन Yogya नालन्दा नालन्दा नितीश जी का जिला याँ तो वहां के थह यह सारी कुछ अच्छाईएआ उनको देखने लगे और कुर्मी तो थे ही, औरिशा से इनको ट्रांस्फर कराके बिहार लाते हैं, बिहार ब कया अलग अलग पर उनको लिया जाता है पटना के कलेक्टर भी होते हैं अंत्र में जब चुकि कार्डर में आप एक समय सीमा होते हैं उतने ही दिनों तक दूसरे स्टेट में रह सकते हैं वापस जाने की बाता आती है तो 2018 में इस्तीफा देखें फिर ये निटीज जी के कुछ कुछ एडिशनल प्राइट सेक्टरी या प्राइट सेक्टरी के तौर पे काम करने लगते हैं निटीज जी ने अब इनको फिर से पार्टी मंडट किया और ऐसा कहा जा रहा है कि उननी को अध्यक्ष बनाया जा रहा है और वो उनके उत्रादिकारी होने जा रहा है मुझे एक करश्ट इस बात का है कि एक व्यक्ति जो जिसने बहुत प्रामिजिंग था लंबे समय तक बिहार में 21 साल तक चीफ मिनिस्टर रहे सुशासन बाबू यह सारी चीज़ अच्छी है लेकिन नितीज बाबू को अगर कोई नौकर शाही में अपना उत्रादकार दिखता है तो यह जड़ा सोचने वाली बात होगी मैं हर दम मानता हूँ कि पॉलिटिक्स बहुती पायस बहुती इमानदारी का कारे है समाज सिवा है इमानदारी शाही है देश को जरूरत है अच्छे लोग नहीं आएंगे तो पॉलिटिक्स नहीं देश की चल पाएगी यह सारा कुछ ह अदि आपको पॉलिटिक्स पॉलिटिशन और नोकर्षा में फर्क करना होता है नोकर्षा एक दूसरी तरह से उसकी ट्रेनिंग होती है हुकुम बजाने का काम होता है नौकरशाह नेता नहीं को सकता है नौकरशाह लीडर नहीं को सकता है मैं ये जनर्रलिस सेटमेंट ले रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ नौकरशाह उस बड़े कैबिनेट का हिस्सा तो हो सकता है लेकिन वो लीड cabinet को नहीं कर सकता है क्योंकि नौकरशा की training दुसरी है नौकरशा को जब सच सच कहना है तो नौकरशा की देश में कितने नौकरशाओं के हिमत है जो खड़े हो के सच को सच कह दे क्योंकि अगर political leadership कह रहे ही कि ये खराब ये चीज़ है तो सिर्फ जुका के हाँ करते रहना है अगर पॉलिटिकल लीडर्शिप कुछ भी क्या रही है तो ये कश्ट का दिन है उन सारे पॉलिटिशन्स के लिए नितीज जी ने उनका उपहास उड़ाया है अगर वो मनीश वो किसी को बना देते वो किसी को अपना उत्रगात कारी बना देते कोई भी नहीं पूछता लेकिन अगर वो एक नौकरशा को और वो भी सिर्व इसलिए कि वो उनकी जातका है बना रहे है तो मुझे कहीं न कहीं लग रहा है कि नवीन पतनायक पिर भी अगर अपना जो वालिस बनाने की बात भाना की बात में मुकर गए थे पैंडियन को की थी उसके कारण भी और थे लेकिन इतनी डिपेंडेंस ओना नौकरशा मुझे इस बात का अफसोस थे कि भात्ती राजनीत कहां पे आ गई है और मुझे इस बात का एक जमाने में फक्र होता था कि मैं मुझे प्राइवेटली महारदम कहता था कि नितीजी के साथ अच्छा था बात अच्छे दिन थे वो जो थे लेकिन अब मुझे भी कहीं न कहीं ये लगता है कि शायद मैंने भी आदमी को थीक से नहीं पहचान पाया था ये व्यक्ति किसी भी पॉलेटकल पार्टी को लीड करने के लिए ठीक नहीं है थेंकिसो मैं